प्रदान मंत्री नरिंद्र मोदी 11 दिसंबर को एक द्यूसिय नागपूर दोरे पर है और जिसे लेकर शहर में तयारियाद जोरो पर है इसे इश्रंखला में अंग्रेजों के जमाने के बने जरजर स्टेशन को नई नवेली दुल्धन की तरा सजाया गया क्योंकि प्रदान मंत्री मोदी पहली बार नागपूर स्टेशन आएंगे और वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी जंडी दिखाएंगे ऐसी संभावना है जानकारी की मताबिक अब तक देश का कोई भी प्रदान मंत्री नागपूर रेल्वे स्टेशन नहीं आया है प्लैटफॉर्म नंबर एक से वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को प्रदान मंत्री मोदी हरी जंडी दिखाएंगे प्लैटफॉर्म का उपर हिसा सफेद और केसरिया रंग के कपड़े से सजाया गया है स्टेशन की बिल्डिंग को फूलों से सजाने का भी काम शुरू हुआ है रेड कारपेट भी आ चुकी है स्टेशन की मुख्य गेट से प्लैटफॉर्म तक रेड कारपेट भी विच्छाया जाएगा यही नहीं प्लैटफॉर्म पर लगे सभी पुराने होर्डिंग्स को भी हटा दिया गया है इसके अलावा स्टेशन परिसर में मौझुद सारे कबार को भी हटाया जा रहा है इसके साथ ही यातरी प्रतिक्षाले का रंगरंगोन भी किया जा रहा है गंदगी और धूल को हटाने के लिए स्टेशन के कोने कोने में जाडू भी लगाई जा रही है स्टेशन की बिल्डिंग का भी रंगरंगोन किया जा रहा है प्रवेश द्वार के पास प्रदर्शन के लिए रखे इंजिन को पेंट किया जा रहा है स्टेशन परिसर के सब ही LED लाइट्स को भी बदला जा رہा है यही नहीं स्टेशन परिसर के पूरे परिसर में जो है रंगरंगोन का काम शुरू है पूरे परिसर को सफेद पर्दे से कवर भी किया जा रहा है इधर उधर खड़े रहने वाले वहनों को पार्किंग में लगा कर पूरी तरह से व्यवस्तित कर दिया है सुरक्षा का भी तगड़ा बंदोबस किया गया है यही नहीं मजदुर के कामों में किसी भी प्रकार की कमी नहीं रहे जाए इसलिए अधिकारी भी मौके पर मौजू दिखाई दे रहे है देश के प्रदान मंतरी नरेंडर मोदी नाकपूर में 11 तारीक को उनका दोरा है इस दोरान वो कई ऐसे विकास कारियों का यहां से अपने हातों से उधाटन करने वाले है उसमें वन्दे भारे ट्रेन नाकपूर से बिलासपूर के लिए शुरू की जा रहे है उसका भी फ्लैग ओफ मोदी जी के हातों हो सकता है इसी संभावना जटे गई है और उसी की चलते हम देख पा रहे हैं कि नाकपूर रेलवे स्टेशन यहां पर पूरी तयारिया जो है शुरू है बस दो ही दिन बाकी है ग्यारा तारीक को जो है मोदी जी जो है नाकपूर में आने वाले है उनके हातों से कई विकास कारियों का उधगाटन होने वाला है और नाकपूर से बिलासपूर जाने वाली जो ट्रेन है उसका भी प्लैग उप जो है उनके हातों हो सकता है उसलिए जो है नाकपूर रेलवे स्टेशन पर कड़े आस पूलीस का साव वो यहाँ आए और अपने हातों से फ्लैग आफ करें और वंदे भारत जो ट्रेन है नाकपूर से बिलासपूर के लिए उसका भी उस दिन उसका शुबारम हो सकता है उनके हातों से या फिर ऑनलाइन भी वो इसका शुबारम कर सकते है इसलिए जो है रेलवे प्रशासन पूरी तरह से तयार है कामेरा पर से नमोल के साथ मेक्षिति जादेश्मूग बीस ये नियूस नाकपूर